हेलो फ्रेंड्स मूस्ट वेलकम तो ओवर यूटूब चैनल हिंदी टेक्नेक्स दोस्तों आज एनसपी स्कॉलर्शिप यानि नेशनल स्कॉलर्शिप के बारे में बात करने वाले हैं क्यूंकि यूपी बोर्ड का रिजल्ट आने के बाद एड्मिशन स्टार्ट हो चुके हैं और जैसे ही बच्चा एड्मिशन कराता है सबसे पहला सवाल उसका स्कॉलर्शिप के फॉर्म कब भरे जाएंगे। करी के लिए बता दें कि उत्तरप्रदेश का सबसे बड़ा बोर्ड यूपी बोर्ड है उसका रिजल्ट आ चुका है दोस्तों आई सी एसी बोर्ड का भी रिजल्ट आ चुका है और काफी सारे बोर्ड हैं जिनका रिजल्ट आ चुका है लेकिन आप सभी को पता होना चाहिए कि state level के अलावा central level के जितने भी board होते हैं यानि जो other states में होते हैं उन सभी का result जब जारी हो जाता है तब ये NSP scholarship के form शुरू होते हैं क्योंकि ये पूरे India level पर भरे जाते हैं और जब तक सभी लोगों के result लगबग नहीं आ जाएंगे तब तक ये scholarship के form जारी नहीं होंगे बात करेंगे दोस्तो डेट की तो यहाँ पर चलते हैं NSP scholarship के portal पर देखते हैं कोई notification तो नहीं आया है यहाँ पर scholarship.gov.in website है जहां से ये form भरे जाते हैं दोस्तो यहाँ पर 14 अपरेल से registration शुरू हो चुके थे लेकिन वो other category के students हैं देखिए यहाँ पर लिखा है SC यानि schedule cast दोस्तो यहाँ पर इनके form शुरू हुए हैं अभी जो normal forms है, minorities हैं और other form अभी start नहीं हुए हैं तो यहाँ पर देखिए जो last year की बात की जाए तो central government के scholarship के form last year भी अगस्त के महीने में जारी हुए थे अभी फिलाल जुलाई का महीना चल रहा है और जुलाई के महीने में यह form शुरू होने का तो सवाली नहीं है अगर हो जाएं वो एक अलग बात है लेकिन जहां तक हमारा idea है एक अगस्त से लेकर 15 अगस्त के बीच फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे लगबग सभी स्कूल सभी बोर्ट के रिजल्ट आ चुके होंगे इसके अलावा दोस्तों इस website को regularly विजिट करते रहे है क्योंकि scholarship फॉर्म आने में अभी कम से कम 20 दिन के करीब लग जाएंगे तो जब भी यह form आएंगे हम आपको वीडियो बनाकर आपको ज़रूर इंफॉर्म करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन का बटन प्रेस करें ओके फ्रेंड्स हमारा वीडियो सिर्फ यही तक मिलते हैं फिर सिखने वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत